नमस्कार किसान भाईयो मैं वक्षय जाकड और आपका मेरे पाउर स्ट्रोक ट्रेक्टर्स चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है तो किसान भाईयो आज हम रीवियू करेंगे आई सर चार सो पिचासी का तो वीडियो को जल्दी जल्दी लाइक कर दीजिए और अगर आप मार अच्ट लाइट दे रहते हैं वो काफी शानदार है और मुश्किलर टाइब की बोड़ी है इस ट्रेक्टर की एरोड़न डाइनेमिक शेप के अंदर और सिल्वर कलर है जो कि काफी शानदार लग रहा है यह ट्रेक्टर और काफी मसहूर ट्रेक्टर 485 आइसर का तो चलिए इसका जो फ्रंट एक्सल है तो वो नोन एड़ेस्टेबल दे रखा है नोन फ्लेक्स ही है फ्रंट एक्सल जो और यह देखिए आइसर की ब्रेंडिंग की गई है HD कलर के अंदर ग्राफिक्स के अंदर HD है जो और फ्रंट में आपको 90 कजी का बंपर मिलेगा कंपनी साथ में देगी और इसके जो फ्रंट टायर है वो 600 के फ्रंट टायर आपको देखने को मिलेंगे वहीं पाउर स्टेरिंग है तो वह डूवल एक्टिव पाउर स्टेरिंग आपको मिलेगा इसके अंदर तो यह देखिए HD ग्राफिक्स चारसो पिचासी की ब्रेंडिंग की गई है तो वहीं इसके इंजन की बात करें तो यह देखिए बोस कंपनी का इन लाइन पंप दे रखा है और तीन सिलेंडर का इसका इंजन है 45 HP का जो की 3945 CC जनरेट करता है और एकिसो पचास आई रेटेड आर्पिम है इसके इंजन की और इसमें फोर स्टेज ओईल बात एयर फिल्टर दे रखा है जो काफी शांदार है किसान भाई हो और यह देखिए वीडियो मनीश आइसर कंपनी अनुमानगड से बनाई गी यह वीडियो यह तो आप अगर अ अगरें का एक शान भाई हो तो 45 से 50 लीटर का फ्यूल टेंक दे रखा है जो काफी शांदार है 45 HP के ट्रेक्टर में और इसके ट्रांसमिस्न की बात करें तो इसमें आपको शिंगल और डूल कलच दोनों ओप्सन मिलने वाड़े हैं तो यह ट्रेक्टर है जो यह डूल कलच दे रखा है यह देखिए फैंडर के उपर इसकी ग्राफिक्स दी गई है और काफी स्टाइलिस इंडिकेटर दे रखे हैं इस को ट्रांसमिस्न टाइप है वो तो वो कंबाइन कॉंस्टेंट में से एड़ स्लाइडिंग में से गेर बॉक्स है तो वो देखने को मिलेगा और इसमें एट फोर्वर्ड टू रिवर्स गेर देर के और यह देखिए ड्राइवर व्यू किस परकार का है वहीं डिजिटल देखिए साइड मीरर और ओईल इंबरेश्ट ब्रेक और ड्राइड डिस्क ब्रेक के ओप्सन है दो इसके अंदर तो यह ओईल इंबरेश्ट ब्रेक वाला मोडल है तो यह देखिए एट फोर्वर्ड टू रिवर्स गेर और साध्य अठारा सो केजी लिफ्ट कैपसिटी इ वहीं ड्राइवर सीट की बात करें तो यह अड्जेस्टेबल है ड्राइवर अपने हिसाब से इसको अड्जेस्ट कर सकता है ड्राइवर सीट को और यह देखिए टूल बॉक्स और पीटियो तो पीटियो इसकी पीटियो एच्पी की बात करें तो इसमें 38 एच्पी की तो यह देखिए इंडिकेटर काफी छोटा और स्टाइलिस्ट देरखा है इसका तो चलिए अभी उद्रवाली साइड से देखते हैं किस परकार से ट्रेक्टर में फिचर अपलोड किये गए हैं तो चलिए तो एयर कुल्ड इंजन देरखा किसानव यो इसका सिंगल पीस बोन मेंटर लग रहा है और इसका पाउर स्टेरिंग के लिए अलग से पंप दिया गया है और जो काफी शांदार है और यह देखिए छोटी सेलफ देरख के इसकी काफी छोटी सेलफ है इसकी और यह देखिए एच्डी ग्राफिक्स के साथ में और स्टेरिंग तो इसके अंदर किसानव यो आपको पीटियो स्पीड की बात करें तो पांसो स्तानबे आर्प्यम से स्टार्ट होता है और शिक्स सप्लाइन टाइप का पीटियो दिया गया इसका 38 HP का और ट्रेक्टर की उन्चाई की बा ट्रेक्टर की और all around ट्रेक्टर है किसान बाई ओई है तो इसके जो पीच्छे के टायर देर हैं तो वह 1498-28 के पीच्छे के टेर रखे और यह देखिये पिच्छे की लैंप जो की काफी इस्टाइलीस और शांदर बड़ी देर खी तो क्या किसान बाई आगर रात के समय मे वरक करता है तो कोई प्रेसानी ना हो इसके लिए और यह देखिए टूल वोक्स काफी एड़जेस्टिव जगह पे वहीं बोटल कैप और आइसर की ब्रेंडिंग दुबारा से फैंडर पे की गई है चारसो पिचासी आइसर की और यह देखिए ड्राइवर सीट हुक है वो ए दुबारा से आपको बताना चाहूंगा कि यह साध्य अठारा कोईंटल के लिफ्ट केपसिटी है वो देर की है इस ट्रेक्टर की और जो काफी शांदार है अपनी केटिगरी में सबसे ज़्यादा है यह लिफ्ट केपसिटी है जो इसकी और पावर प्लग देर का है ताकि अगर कोई पिछे इंप्लिमेंट जोड़ते हैं तो उसके लिए पावर प्लग भी इसके अंदर है जो आपको मिलेगा तो वहीं इसके कीमत की बात करें खिसानवायो तो इसकी कीमत 6,00,000 से 6,30,000 रुपे के क्रीब क्रीब इसकी कीमत है वो देर की है और यह देखिए टायर इसके 14,28 और 13,28 के टायर ओप्सनल है आप अगर 13,28 के लेना चाहेंगे तो उसकी प्राइज है वो थोड़ी कम हो जाएगी तो वीडियो अच्छे लिगे तो लाइक से एर कमेंट और मैरे चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफि से जल्द पहुंच के लव यू और